Hey guys welcome to success Dilip मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक ज़बरदस्त वैकेंसीज लेकर आया हूं आप सभी कैंडिडेट के लिए। अगर ऑटोमोबाइल सेक्टर में जॉब करना चाहता है, यानी कि जो मोटर गाड़ी होता है, कार कंपनियां होती है, जैसे टाटा मोटर, मारुति सुजुकी में, तो एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी कैंडिडेट के लिए। TATA Motors की तरफ से यहाँ पर जॉब ट्रेनिंग की वैकेंसीज आउट की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। टाटा मोटर इंडिया की सबसे बड़ी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, बट सबसे ज़्यादा कार जो असेंबल मैन्युफैक्चर करती है वो मारुति सुजुकी है, ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पे TATA Motors है, जो कि हमारी इंडिया की है, but Maruti Suzuki Japanese company है। तो हम सपोर्ट तो इंडिया वालों का ही करेंगे भाई, अपना रतन टाटा की कंपनी है। सो गाइस, यहीं पर 500 से भी ज़्यादा पोस्ट पर वैकेंसीज निकाली गई है। 500 पोस्ट बहुत अच्छी खासी पोस्ट है, अगर एक व्हीकल फैक्ट्री में बात करूं वैकेंसीज निकाली जाए तो। आईटीआई वालों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है यार, अगर आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए तो ज़रूर अप्लाई करें। बहुत ही सारे ट्रेड यहां पर अप्लाई करने वाले हैं, बहुत सारे ट्रेड यहां पर एलिजिबल होने वाले हैं, जो कि फॉर्म बिल्कुल फ्री है, कोई भी एक पैसा यहाँ पर चार्ज नहीं लगने वाला है। कैसे आपको ये जॉब्स मिलेगी, किस तरह से प्रकार से सिलेक्शंस होगी, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन होगा, ए टू जेड प्रोसेस हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, अगर आप अभी तक SUCCESS DILIP को सब्सक्राइब नहीं किए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आईटीआई में से आपका ट्रेड कौन सा है और आप किस व्हीकल ऑटोमोबाइल कंपनी में आप जॉब करना चाहते हैं। मैं उसकी अपडेट लेकर आया हूँ, चाहे मारुति सुजुकी हो, हुंडई मोटर्स हो या फिर टेस्ला मोटर्स हो या फिर अलग अलग जो भी है TATA Motors वगैरह, वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, चलिए अब देखते हैं नोटिफिकेशन की ओर। सो गाइज, ये है Official Notification, vacancy release की गई है जॉब ट्रेनिंग की बेस पे, जिसका हेडक्वार्टर रहने वाला है आपका लखनऊ। यानी जितने भी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, पोस्टिंग होगी आपकी लखनऊ में। टोटली फ्रेशर जॉब से आप यहाँ पर देख सकते हैं, ज़ीरो से स्टार्टिंग है, यानी कि बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट इस फॉर्म को आराम से अप्लाई कर सकता है। वैकेंसी नंबर ऑफ पोस्टिंग दे सकते हैं, टोटल 500 पोस्ट है। ग्रेड आपका होगा ट्रेनिंग के बेस पे होगा, जो कि ऑन जॉब फ्रेशर ट्रेनिंग है। ऑन जॉब मतलब होता है कि टोटली कंपनी बेस पे, कोई ऑफ रोल होता है, कोई ऑन रोल होता है। तो ये जो वैकेंसी है ऑन रोल है, एम्प्लॉय टाइप आपका जो होगा वो ट्रेनिंग के टाइप पे होगा। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बात करना चाहते हैं तो TATA Motors limited है, ऑन जॉब ट्रेनिंग और ट्रेनिंग सेंटर आपका इसके हिसाब से ऑटो के TATA Motors limited सेंटर जो होगा वो लखनऊ ऑफिस में होगा और पर्सनल सुबारिया जो लखनऊ पीएच ऑफिस, यानी कि आपका यहाँ पे पोस्ट हेड ऑफिस होता है। स्किल्स के बारे में डिस्कस की गई है तो टेक्निकल नॉलेज यहाँ पर होनी चाहिए, बट टेंशन नहीं लेने का, उसके लिए कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। एजुकेशनल स्पेशलाइजेशंस यहाँ पर अदर्स रखी गई है और मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की आपके पास IT होना बहुत ज़रूरी है। अब आईटीआई में कौन सा ट्रेड होना बहुत ज़रूरी है, ये वीडियोस थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, तभी आपको एक्चुअली में समझ आने वाली है। सबसे पहले हम एज को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि बहुत ज़रूरी है। तो 18 साल से लेकर 28 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे युवा इसमें एलिजिबल होने वाले हैं, क्योंकि 18 से 28 एज यहाँ पर हो जाती है। शैक्षणिक योग्यता educational qualification tenth pass. First of all आपका टेंथ पास किसी भी बोर्ड के राज्य से होना चाहिए, जैसे झारखंड बोर्ड, बिहार बोर्ड, इस तरह से। उसके बाद अदरवाइज सीबीएसई बोर्ड या फिर आईसीएसई बोर्ड से उत्तीर्ण होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे है टेक्निकल एजुकेशनल। टेक्निकल में आपका आईटीआई पास आउट होना चाहिए, वो भी एनसीवीटी या फिर एससीवीटी से, कहीं से भी आपने आईटीआई कर रखी है अप्लाई करें। 60% मार्क्स आईटीआई में जरूरी है। अब भैया इसमें ट्रेड कौन सा चलेगा, तो ट्रेड जरा सा ध्यान सुनना, fitter, electrician, electrician power distribution या फिर इलेक्ट्रॉनिक या फिर electronic mechanic and electrical, MMB यानी कि mechanic motor vehicle, mechanic diesel engine, उसके बाद welder, then painter, machinist, machinist grinder, turner, mechanic auto body painting. तो जितने भी ट्रेड का नाम मैंने लिया है वो सारे ट्रेड इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड अगर बताना चाहो तो चलिए एक बार मैं फिर से बता दूं, जितने भी इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड जो ब्रांच होते हैं, लाइक इलेक्ट्रिकल हो गया, electrical power distribution, electronic, electronic mechanic या फिर इलेक्ट्रिकल, सभी अप्लाई कर सकते हैं। फिटर वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद MMV, mechanic motor vehicle, mechanic diesel, welder, painter, machinist, machinist grinder, turner, machinist auto body painting, ये सारे ट्रेड यहाँ पर एलिजिबल है। तो बहुत सारे और डिमांडिंग ट्रेड वालों को यहाँ पर मौका मिला है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी आईटीआई होना चाहिए, याद रखना। टाटा मोटर्स मेडिकल मापदंडों को पूर्ण करता हो, यानी कि वही है, सिंपल पास आउट होनी चाहिए, अपेयरिंग यहाँ पर नहीं चलेगा। ऑन जॉब ट्रेनिंग की मैं बात करूँ तो एक साल की होगी आपकी ट्रेनिंग और इसके द्वारा एक ट्रेनिंग प्रदान किया जाएगा, यानी कि प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट दिया जाएगा आपको। अदरवाइज आप में होता है, क्वालिटी होती है तो टाटा मोटर्स बहुत ही कम कैंडिडेट को हालांकि रखती है, दूसरी कंपनी रख लेती है, बट टाटा मोटर में जॉब लग जाए तो बहुत अच्छी बात है। बट यहाँ से ट्रेनिंग होकर के निकलोगे तो कोई ना कोई लाइन आपकी लग जाएगी, वहाँ जाकर पता कर सकते हैं, क्योंकि टाटा मोटर जो ट्रेनिंग करता है उसको बहुत ही जल्दी यहाँ पर घुसा दिए गए। इस चयन प्रक्रिया में बात करूँ तो प्रोफाइल स्क्रीनिंग आप देख सकते हैं, डॉक्यूमेंट, मेडिकल, ये सारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। स्टाइपेंड की मैं बात करूँ तो दस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह का आपका मापदंड होगा एवं पाँच सौ रुपये एक गुड अटेंडेंस अवार्ड मिलता है। ये गुड अटेंडेंस होता है तो वही बोलता है, कई कई बोलते हैं कि एच आर ए मिलता है पाँच सौ रुपये, कई सारे स्टूडेंट मुझे बोल रहे थे, तो भैया वो एच आर ए नहीं होता है, गुड अटेंडेंस आपका होता है। ओके, जो कि आप यहाँ पर आ, देख सकते हैं, इसके लिए जा सकते हैं, दस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको दी जाएगी, तो इतना ही मिलेगी। और ट्रांसपोर्ट जैसे प्लांट से लखनऊ शहर आने तक ये सुविधा आपको मिलती है, वहाँ पे बस की सुविधा, जैसे कैंटीन हो गया, इस तरह की सुविधा आपको यहाँ पर जो है वो यहाँ पर सुविधा प्राप्त की जाती है।
तो यहाँ पर सारी मेंशन है कि बस जाने की सुविधा हो गया, कंपनी प्राप्त करेगी एंड कैंटीन भी, खाना बहुत अच्छी खासी मिलती है, टेंशन मत लो। स्कीम एवं पात्रता देख सकते हैं। ट्रेनिंग उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कंपनी अप्रेंटिसशिप स्कीम से कोई भी संबंध नहीं है, यानी कि इसे कोई अप्रेंटिसशिप मत समझना। यहाँ पे बताया गया है उक्त जॉब ट्रेनिंग स्कीम उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक स्वीकृत है तथा इसका कंपनी की अप्रेंटिसशिप स्कीम से भी कोई भी संबंध नहीं है। आवेदक ने कंपनी में पहले किसी भी रूप में ट्रेनिंग कार्य ना किया हो और यूं ही पहले रूप में चयनित हुआ और पिछले 90 दिनों के अंदर कंपनी की किसी भी चयन कार्य पर सम्मिलित ना हुआ, तो कोई सही अप्रेंटिसशिप मत समझें, ये अलग है। अठारह अट्ठाईस साल है, मैं I T I N C B T बता चुका हूँ, साठ परसेंट होना चाहिए। ट्रेड बता चुका हूँ, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको वेरिफिकेशन के टाइम लगेगी ये भी यहाँ पे नीचे दी गई है। और कुछ एक्स्ट्रा डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर कहीं लिखा होगा L M B driving licence, ज़रूरी नहीं है, ध्यान रखना, जो मैकेनिक मोटर व्हीकल ट्रेड है ना उसके लिए लाइसेंस यहाँ पर ज़रूरी होती है। बाकी बात आपका आईडीआई की सर्टिफिकेट और कुछ एड्रेस प्रूफ सर्टिफिकेट की, जिससे आधार कार्ड वगैरह, बस वही काफ़ी है आप सभी कैंडिडेट के लिए। और इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना, those candidate we are already work Tata motor वो अप्लाई नहीं कर सकते, या फिर Tata motor Lucknow not eligible, जो कैंडिडेट यहाँ पर ब्लैकलिस्ट कर दिया गया टाटा द्वारा। Then candidate domicile time documents, जैसे कि इसी के अंदर में रिजेक्टेड कर दिए, पकड़ाए जा जाते हैं आपकी क्वालिफिकेशन से अभी डिग्री के चेक फेक में, तो आपको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये डिटेल्स है, 500 वैकेंसीज निकाली गई है, 31 जुलाई तक इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। आप देख सकते हैं क्लोजिंग डेट है 31 जुलाई। अब जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है फटाक से जाकर फॉर्म भरो और अप्लाई करो। कुछ डाउट है तो हो रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, टोटली आपकी हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। अप्लाई सेक्शंस यहीं पर भी मिल जाएगी, कहीं पर भी जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। इसी के ज़रिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अपनी साइनिंग या फिर न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन करके यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करनी होगी, देन आपको इसी के ज़रिए अप्लाई करना होगा। ओके गाइस, तो सब कुछ इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएगी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और अप्लाई कीजिएगा। तो होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।